Hello everyone, welcome back to the channel. आपकी बहुत सारी क्वेरीज आती हैं कि self assessment tax का पेमेंट किस तरह से किया जाता है। जब हम अपनी आईटीआर को पूरा फिल कर लेते हैं और आईटीआर फिल करने के बाद जब हमें पता चलता है कि हमारी टैक्स लाइबिलिटी बन रही है, रिफंड नहीं बन रहा है, तो उस टैक्स लाइबिलिटी को किस तरह से पे किया जाता है, आज हम आपको लाइव डेमो में दिखाएंगे। हमने पूरा यहाँ पर पेमेंट किया है, उसकी रिसिट को डाउनलोड किया है और रिसिट को डाउनलोड करने के बाद आपको उन एंट्रीज़ को अपनी आईटीआर में फिल करने के बाद ही अपने आईटीआर को फाइल करना है। Self assessment tax की डिटेल्स डाले बिना अगर आप अपनी आईटीआर को फाइल कर देंगे तो आपको डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस आ जाएगा। Self assessment tax का मतलब होता है कि जो आप असेसमेंट ईयर एंड हो जाने के बाद पे करते हैं। मतलब इस समय चल रहा है असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस, तेईस चौबीस की आईटीआर हम लोग फाइल कर रहे हैं। अगर हम 31 मार्च से पहले अपना टैक्स पे करते तो वो एडवांस टैक्स की कैटेगरी में जाता, लेकिन अब क्योंकि 31 मार्च जा चुकी है, अब हम पेमेंट करेंगे तो वो सेल्फ असेसमेंट के हेड में जाएगा। Self assessment tax पे करने के लिए आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं। या तो आप यहाँ ई पे टैक्स पर जाएंगे और यहाँ से आप चालान 280 के थ्रू अपने टैक्सेस का पेमेंट करेंगे, लेकिन ये मेथड थोड़ा सा टिपिकल है, यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशंस खुद से फिलअप करनी पड़ती हैं। दूसरा मेथड ये होता है कि आप अपनी आईटीआर को पूरा फिल कर लीजिए, उसके बाद जब आपके पास पे नाउ का ऑप्शन आता है तो वहाँ से आप self assessment tax का पेमेंट कर सकते हैं। उस ऑप्शन में आपको क्या फ़ायदा रहता है कि सारी डिटेल्स आपको ऑलरेडी फिलअप मिलती हैं, आपको खुद कुछ भी फिल नहीं करना पड़ता। आगे ये चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी जब आप लाइव डेमो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पूरा रिटर्न फाइल हो जाने के बाद जब हमारे सारे कॉलम्स यहाँ पे कंफर्म्ड हो जाते हैं, हमने टैक्स पेड को भी कंफर्म कर लिया है, हमने टोटल टैक्स लाइबिलिटी को भी कंफर्म कर लिया है, सारे शेड्यूल्स यहाँ पे फिलअप हो चुके हैं। इसके बाद हम यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जितनी भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी बनती होगी वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाती है। जैसे कि हमारे पास मैसेज आ गया है कि हमें इतने रुपया का पेमेंट करना है, जो कि हमारी टैक्स लाइबिलिटी बन के आ रही है। अगर आपका रिफंड बन रहा होता तो यहाँ पर वो इन्फॉर्मेशन भी आ जाती कि आपका इतना रिफंड बन रहा है। तो हमारी लाइबिलिटी बन रही है। अब हमें इसे पेमेंट कैसे करना है, नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर हमें पे नाउ का ऑप्शन मिलता है। अगर हम यहाँ से डायरेक्ट पे नाउ पर जाकर पेमेंट करते हैं तो ये मेथड ज़्यादा इजी है। यहाँ पर हमें सारी इन्फॉर्मेशंस ऑटो फिलअप मिलेंगी। लेकिन अगर हम चालान 280 के थ्रू पेमेंट करेंगे, जो कि आप Income Tax की वेबसाइट पर होम पेज पर करते हैं, तो वहाँ पर आपको चालान की डिटेल्स फिलअप नहीं मिलती हैं, आपको खुद से उसे फिल करना पड़ता है। आपको असेसमेंट ईयर डालना पड़ेगा, अपना पैन नंबर देना होगा, अमाउंट देना होगा, तो वहाँ पर मिस्टेक के चांसेस रहते हैं। यहाँ से करने पर आपको बहुत बेनिफिट रहता है, यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशंस आपको ऑटोफिल मिलेंगी। चलिए देखते हैं कैसे।
यहाँ पर हम पेमेंट गेटवे पर आ गए हैं और देखिए यहाँ पर आपको आपका पैन नंबर मिलेगा। असेसमेंट ईयर यहाँ पर ऑटो सेलेक्टेड है, इसे आप चेंज भी नहीं कर सकते हैं, मतलब कि यहाँ पर गलती होने की चांसेस बिल्कुल ही ना के बराबर होते हैं। साथ ही यहाँ पर टाइप ऑफ पेमेंट में self assessment tax लिखा हुआ आ रहा है। बहुत से लोग यहाँ पर हेड को सेलेक्ट करने में गलती कर देते हैं, सेल्फ असेसमेंट की जगह कभी-कभी गलती से यहाँ पर एडवांस टैक्स भी सेलेक्ट हो जाता है। यहाँ पर कोई भी चीज़ आप एडिट भी नहीं कर सकते हैं और कोई भी चीज़ आप यहाँ पर ऐड भी नहीं कर सकते हैं। कंटिन्यू कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको टैक्स का ब्रेकअप भी मिल जाता है, पूरा ब्रेकअप भी यहाँ पर ऑटोफिल मिलता है। नीचे पेमेंट का अमाउंट दिया हुआ है कि कितने रुपए आपको पेमेंट करने हैं यहाँ पर। अगर आप अभी पेमेंट नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे सेव एज ड्राफ्ट करके भी रख सकते हैं। ये आपका चालान बन के रेडी रहेगा। जब भी आपको पेमेंट करना हो आप अपने अकाउंट में लॉगिन करके इस चालान का पेमेंट कर सकते हैं। हम यहाँ पे कंटिन्यू कर देंगे, हमें इमीडिएटली अभी पेमेंट करना है। अब यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस आ जाते हैं कि हम किस तरह से पेमेंट करना चाहते हैं। नेट बैंकिंग में आपको इतने सारे बैंक्स यहाँ पे मिल रहे हैं, इसमें से आप सिलेक्शन कर सकते हैं। डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो उसका ऑप्शन भी है। पेमेंट गेटवे के थ्रू जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे बैंक के ऑप्शंस मिलते हैं। पेमेंट गेटवे में ये फ़ायदा है कि आप यहाँ पर यूपीआई ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं। नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड में आपको यूपीआई ट्रांजैक्शन नहीं मिलता है। अगर आप यूपीआई से करना चाहते हैं तो आप किसी भी बैंक का यूपीआई गेटवे यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। हमें नेट बैंकिंग से करना है। इसके बाद हम एचडीएफसी बैंक को सेलेक्ट करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर एक बार फिर से आपको पेमेंट की डिटेल्स दिखाएगा, नीचे आपको अमाउंट भी बताएगा ये। इसके बाद हमें पे नाउ पे क्लिक करना है तो हम एचडीएफसी बैंक की नेट बैंकिंग पर डाइवर्ट हो जाएंगे। यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस आएंगी, यहाँ पर आपको I agree पे टिक करना है और सबमिट टू बैंक करना है। अब यहाँ पर दो ऑप्शंस आते हैं हमारे पास नेट बैंकिंग के लिए, आप रिटेल यूज़र हैं या आप कॉरपोरेट यूज़र हैं। अब आपको अपना कस्टमर आईडी या यूज़र आईडी और पासवर्ड देना है और बैंक में लॉगिन करना है। अब यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है पेमेंट ऑफ डायरेक्ट टैक्स, यहाँ पर आपको अकाउंट सेलेक्ट करना होगा, कौन से अकाउंट से आप पेमेंट करना चाहते हैं। नीचे फिर से आपको ये सारी इन्फॉर्मेशंस दे रहा है, कौन से असेसमेंट ईयर के लिए आप पेमेंट कर रहे हैं, कितने अमाउंट का आपको पेमेंट करना है। साथ ही आपका पैन नंबर भी यहाँ पर है, माइनर हेड और मेजर हेड भी दिखा रहा है। कंफर्मेशन पर क्लिक करते ही आपके चालान का पेमेंट हो जाएगा। आपके पास इस तरह से मैसेज आ जाएगा, चालान पेमेंट इज़ सक्सेसफुल। नीचे आपकी टैक्स पेयर्स डिटेल्स दी हुई हैं। साइड में आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, आप इस चालान पेमेंट रिसीट को डाउनलोड करके भी रख सकते हैं। यहाँ पर एक और जो अच्छा फीचर यहाँ पे ऐड किया गया है वो है बैक टू रिटर्न फाइलिंग। तो आपका चालान का पेमेंट हो गया, इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी रिटर्न फाइल हो गई। आपको बैक जाना है अपने रिटर्न फाइलिंग पर, वहाँ पर आपको ये self assessment tax की डिटेल्स को फिल करना है, उसके बाद ही आप अपने आईटीआर को सबमिट करेंगे। तो पहले हम चालान को डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद हम बैक टू रिटर्न फाइलिंग पर क्लिक करेंगे।
चालान की रिसिट हमें इस तरह से दिखती है। इसके बाद हम बैक टू रिटर्न फाइलिंग करेंगे। यहाँ पर कुछ इनवैलिड बता रहा है, यहाँ से नहीं जा रहा है। हो सकता है कि अभी ये ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल ना हो, तो कोई बात नहीं है, हम फिर से ऊपर से ई फाइल से जाएंगे। असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस, ऑनलाइन मोड, कंटिन्यू। यहाँ पर हमारा ड्राफ्ट पहले से सेव है, रिज्यूम कर लेंगे। अब हमें टैक्स पेड पर जाना है। यहाँ हम self assessment tax payment के कॉलम में शो डिटेल्स पर क्लिक करेंगे, ऐड अनदर। यहाँ पर हम self assessment tax की डिटेल्स को फिलअप करेंगे जो कि हमें अपने डाउनलोड रिसिप्ट से मिलेगी। यहाँ पर हमें देना है B S R code, serial number of challan, date of deposit तो हमें पता है वो हम फिल कर लेते हैं, और बी एस आर कोड और सीरियल नंबर ऑफ चालान ये हम अपनी डाउनलोड रिसिप्ट से ले लेंगे। बी एस आर कोड और चालान नंबर आपको रिसिप्ट में सबसे नीचे मिलते हैं। Self assessment tax की डिटेल्स ऐड कर दी तो यहाँ पर ये ऑटो पॉपुलेट हो गई। अब हम इसे कंफर्म कर देंगे, प्रोसीड करेंगे। यहाँ पर हमारे पास मैसेज आ गया है, you are eligible for refund of zero, मतलब ना तो हमारी टैक्स लाइबिलिटी है और ना ही हमारा कोई टैक्स पेबल है। यहाँ पर हमने सारा पेमेंट कर दिया है। यहाँ पर अब हमें अपने रिटर्न को प्रीव्यू करना है और अपने आईटीआर को सबमिट कर देना है। प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड टू वैलिडेशन पर क्लिक करने के बाद हमारे पास चार एरर आ रहे हैं। एरर क्या है? जो भी एग्जेम्प्ट अलाउंसेज हैं वहाँ पर हमने कुछ भी फिल नहीं किया है तो हमें उन कॉलम्स को डिलीट करना है। ये एरर आपको हमेशा आएगा जब आप I T R one file करेंगे और सैलरी में से आप एग्जेम्प्ट अलाउंसेस को डिलीट नहीं करेंगे। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें ये जो भी एग्जेम्प्ट अलाउंसेस दिख रहे हैं रेड कलर से मार्क्ड हैं, इन सबको यहाँ से डिलीट करना है क्योंकि हमने यहाँ पर कोई भी अमाउंट फिल नहीं किया है। और ये देखिए अलाउंसेस को डिलीट करने के बाद यहाँ पर हमारा वैलिडेशन सक्सेसफुल हो गया है। अब हम चाहें तो प्रीव्यू रिटर्न पर वापस जाके अपनी आईटीआर को फिर से एडिट भी कर सकते हैं और अगर हमें अपनी आईटीआर फाइनली सबमिट करनी है तो यहाँ प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे। आधार ओटीपी के थ्रू इसे ई वेरीफाई करेंगे और हमारी आईटीआर सबमिट हो जाएगी। ओटीपी एंटर करने के बाद हम वैलिडेट पर क्लिक करेंगे और हमारी आईटीआर फाइनली सबमिट हो जाएगी। अब हमें सिर्फ प्रोसेसिंग के लिए वेट करना है। सो I hope कि यहाँ पर हमने आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर कर दिया है कि आपको किस तरह से self assessment tax का पेमेंट करना है। So thank you so much for watching this video. Stay safe and healthy. Bye bye.